नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? चैप्टर सिक्स और part number three. Actually part number three third video नहीं है, क्योंकि जो सेकंड पार्ट वाली पीपीटी थी उसमें दो वीडियोस लग गई। तो आप कह सकते हो कि ये जो चैप्टर नंबर सिक्स है उसकी टेक्निकली चौथी वीडियो है। इसमें मैं कहीं ना कहीं आपका दिल्ली सल्तनत वन वाला चैप्टर खत्म कर दूंगा और फिर चैप्टर नंबर सेवन में दिल्ली सल्तनत टू वाला पार्ट शुरू करेंगे खिलजी डायनेस्टी से, अलाउद्दीन खिलजी के समय से। यहाँ पे किस चीज़ के बारे में बात करेंगे? Internal rebellions and the struggle for the territorial consolidation of the Delhi Sultanate. ठीक है भाई, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको यहाँ पे जानने को मिलेगी। इस वीडियो को शुरू करने से पहले देखिए मैं कुछ रेफरेंस वीडियो आपको बताना चाहता हूँ। ये रेफरेंस वीडियो मैं आगे की वीडियोस में भी आपको बताता रहूँगा। उसका रीज़न ये है कि ये रेफरेंस वीडियोस मैंने काफ़ी पहले बनाई थी। यहाँ पे मैंने बहुत डिटेल में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए हैं दिल्ली सल्तनत के बारे में, इंडिया की मिडल हिस्ट्री के बारे में, आप ज़रूर देख लीजिए इनको। तो अगर आप मेरे चैनल पे जाओगे तो प्लेलिस्ट सेक्शन में आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी Medieval History of India की। ये Medieval History of India की प्लेलिस्ट में वैसे तो ग्यारह वीडियोज़ हैं, बट एक्चुअली में ये ग्यारह नहीं है। उस समय पे क्या करता था कि मैं हिंदी का एक वर्जन, इंग्लिश का एक वर्जन बनाता था, उससे मेरी स्पीड बहुत धीमे हो जाती थी, इसलिए बाद में मैंने दोनों में वीडियोज़ बनाना बंद कर दिया। एक भाषा के रिस्पेक्ट में मैंने हिंदी को चुन लिया। तो जैसे कि for example in depth analysis of Muhammad bin Tughlaq reign, एक ये वीडियो हो गई। हाउ गाजी मलिक, जिसको गियासुद्दीन तुगलक भी बोलते थे, started Tughlaq dynasty in India. फिर अलाउद्दीन खिलजी के reforms, land reforms, market reforms, administrative और economic reforms, Khilji dynasty of Delhi Sultanate के ब्रीफ फैक्ट्स, फिर भाई स्लेव ममलूक डायनेस्टी के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में प्रोवाइड की है। क्रोनोलॉजी ऑफ दिल्ली सल्तनत बारह सौ छह से लेकर बारह सौ छब्बीस, पंद्रह सौ छब्बीस ईडी। ये क्यूरियस केस ऑफ गोरी और पृथ्वीराज चौहान वाली वीडियो का और बैटल ऑफ टरेन और गुजरात वाली वीडियो का रेफरेंस मैं आपको पहले दे चुका हूं, तो ये अगर आपने पहले देख रखी हो तो नो, नो प्रॉब्लम। लेकिन बाकी क्रोनोलॉजी, स्लेव डायनेस्टी, दिल्ली सल्तनत की खिलजी डायनेस्टी, अलाउद्दीन खिलजी के रिफॉर्म्स, फिर गियासुद्दीन तुगलक और साथ साथ ये मोहम्मद बिन तुगलक, ये सारी वीडियोस देख लीजिए। यहाँ पे कुछ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि उतने डिटेल में अभी की इस Satishchandra की Medieval History में डिस्कस नहीं होंगे। तो that is why I am recommending you कि आप ये वीडियो जरूर देख लो जाके। Medieval History of India playlist है, आप Medieval History Playlist मेरे नाम Harshit Dwivedi के साथ यूट्यूब में भी सर्च मार दोगे तो भी ये प्लेलिस्ट आपके सामने आ जाएगी। तो चलिए भैया इसके शुरुआत करते हैं। देखिए इल्बरी टर्क्स, इल्बरी टर्क्स कौन थे? तो भैया ममलूक डायनेस्टी के रूलर्स को आप लोग इल्बरी टर्क बोलते थे, ठीक है भाई। तो इनके रूल के दौरान आपने देखा कि जो सुल्तान थे दिल्ली के, उनको इंटरनल डिसेंशन भी देखने पड़ गए, फॉरेन इन्वेजन भी देखने पड़ गए, इंटरनल रेबेलियन भी देखने पड़ गए। इंटरनल डिसेंशन क्या था कि जो नोबिलिटी थी, जो चीफ्स थे, वो चीफ्स आपस में लड़ रहे थे। तो मोनार्की की चहलगानी से नहीं बढ़ रही है, रजिया के खिलाफ यहाँ पे षड्यंत्र हो रहे हैं, बलबन के खिलाफ, इल्तुतमिश के खिलाफ, सबके खिलाफ षड्यंत्र किए हैं यहाँ पे नोबिलिटी ने। तो ये हो गया इंटरनल डिसेंशन। रही बात फॉरेन इन्वेजन की, तो मंगोल वाला फॉरेन इन्वेजन आपको पता ही है। और रही बात इंटरनल रेबेलियन की, तो जो इलाके इन दिल्ली सल्तनत के रूलर्स के अंदर आते थे, जैसे राजपूत प्रिंसिपैलिटीज हो गई, कोई इन्हीं का गवर्नर दूसरी जगह पे जाके रूल कर रहा है, उसने बोला कि मैं इंडिपेंडेंट, मैं इन दिल्ली सल्तनत वालों की बातें नहीं मानूंगा, तो ये इंटरनल रेबेलियंस भी बहुत होते थे यहाँ पे।
इसमें से कुछ रिबेलियंस कुछ एम्बिशियस मुस्लिम चीफ्स थे जो कि कहीं ना कहीं इंडिपेंडेंट होना चाहते थे, राजपूत राजास थे, कुछ ऐसे ज़मींदार थे जो कि पहले अपने अपने इलाकों की जो ज़मींदारी थी, जो पैसे थे टैक्स के, वो कहीं ना कहीं इन दिल्ली सल्तनत के राजा को दिया करते थे। बाद में चाहते थे कि ये पैसा ना दे, तो उसके चलते इन्होंने यहाँ पे बगावत कर दी। तो इस प्रकार की बहुत सी चीज़ें यहाँ पे होती रहती थी। अच्छा, एक और बात बता दूं, ये जो दिल्ली सल्तनत के रूलर्स थे, टर्किश चीफ्स थे, जो सुल्तान थे आपके, जो शुरू हुए कुतुबुद्दीन ऐबक से, उनके अंदर जो भी इलाके थे उन इलाकों में रेबेलियंस केवल इनके अगेंस्ट नहीं होते थे। कभी-कभी क्या होता था कि आसपास के दो रजवाड़े, आसपास के दो राजपूत प्रिंसिपैलिटीज ये आपस में लड़ पड़े। तो मान लो कि कोई दो अगल बगल इलाके हैं, मान लीजिए कि ये पर्टिकुलर इलाका दिल्ली सल्तनत के अंदर नहीं है, या मान लीजिए है भी और उसने अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर लिया, तो हो सकता है कि ये बगल वाले रू मतलब इलाके को कब्जाने की कोशिश करे। मतलब कांस्टेंट बेसिस पे पास वाले इलाके पे किस प्रकार से कब्जा करें, ये दिमाग यहाँ पे लोगों का चलता रहता था, ठीक है। और कहीं ना कहीं दिल्ली सल्तनत के अगेंस्ट तो ये लोग बगावत कर ही देते थे, ठीक है। तो ये राजाज और जमींदार जो भी टर्किश रूल के अंदर थे, टर्क्स के खिलाफ तो लड़ रहे थे, आपस में भी ये लड़ रहे थे। लड़ने की वजह बहुत अलग अलग थी। Natures and objectives of the various internal rebellions differed. बहुत अलग अलग प्रकार के ऑब्जेक्टिव थे, इसलिए इनको हिंदू रेजिस्टेंस कहना सही नहीं है। कुछ लोगों ने हिंदू रेजिस्टेंस कहा कि भाई टर्किश आए, वो मुस्लिम्स थे, बाकी सारे सब्जेक्ट्स हिंदूज थे, तो ये सारे हिंदूज मिलकर टर्किश के खिलाफ लड़ने लगे, ऐसा कुछ भी नहीं था। वो आपस में भी लड़ रहे थे, आपस में भी एक दूसरे को मार काट रहे थे, कभी कभी एक छोटी ज़मीन के टुकड़े के ऊपर, कभी कभी किसी मतलब रानी के ऊपर, पता नहीं बेहिसाब यहाँ पे लड़ाइयाँ हो रही थी, कुछ भी होता था उस समय पे, ठीक है। हाँ, राज अगर बड़ा हो जाता था तो ऑटोमेटिकली जो इंपॉर्टेंट लड़ाई होगी वो सिर्फ पॉलिटिक्स, मतलब किसी पर्टिकुलर इलाके पे कंट्रोल पाने के लिए होगी, ठीक है ना। और इंडिया इतनी बड़ी कंट्री थी कि यहाँ पे आप कोई एक वजह निकाल ही नहीं सकते आपस में लड़ने की। और धर्म तो बिल्कुल भी नहीं, हिंदू रेजिस्टेंस तो बिल्कुल भी नहीं। हाँ, कहीं ना कहीं कि ठीक है भाई ये जो टर्क्स हैं ये बाहर से आए हैं, ये हमारे ऊपर अपना कल्चर इंपोज करने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये एक छोटा फैक्टर था, but this was not the only factor. इससे भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट दूसरे फैक्टर्स हो जाते थे। और ये रूलर्स आपस में तो जैसा कि मैंने बताया बहुत छोटी छोटी बातों पर लड़ते थे। फिर आगे आप देखोगे जो प्रोविंशियल गवर्नर्स थे, जो कि टर्क रूलर ने अपॉइंट कर रखे थे, दिल्ली सल्तनत के सुल्तानों ने अपॉइंट कर रखे थे, उन प्रोविंशियल गवर्नर्स को बहुत ताकत और बहुत ऑटोनॉमी दी गई थी। देनी जरूरी भी है, अगर आप इनको ऑटोनॉमी नहीं दोगे तो इनके अंदर जो भी राजपूत प्रिंसिपैलिटीज हैं, जो भी इलाके हैं, वो सब रेबल करके अलग हो जाएंगे। तो काफ़ी ताकत थी इन प्रोविंशियल गवर्नर्स के बाद। धीरे धीरे आप देखोगे कि ये जो प्रोविंशियल गवर्नर्स हैं ये भी कभी कभी अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर देते थे। ये प्रोविंशियल गवर्नर्स बोलते थे कि भैया हम दिल्ली सल्तनत को नहीं मानते, ये तो मेरा इलाका है और मैं तो इसी इलाके पे कंट्रोल करूंगा। तो कुल मिला के कभी कभी ये गवर्नर भी अगेंस्ट चले जाते थे दिल्ली सल्तनत के रूलर्स के। और कभी कभी क्या होता था कि ये गवर्नर्स कंडीशन के हिसाब से दिल्ली सल्तनत के साथ रहते थे और लोकल रेबेलियन को दबाने की कोशिश करते थे। क्योंकि अक्सर कर ऐसा होता था कि जो गवर्नर अपॉइंट किया जाता था वो टर्किश नोबल ही होता था। अभी वो टर्किश नोबल किसी पर्टिकुलर प्रोविंस में जाके रूल कर रहा है, हो सकता है वहां के लोग उसको ना पसंद करें, जो कि एक प्रोविंशियल और लोकल फैक्टर तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट था ही। सातवीं से लेकर बारहवीं शताब्दी के बीच में यहाँ पे लोगों को समझ में आना शुरू हो गया था कि यार ये बाहर के रूलर्स आके हमारे इलाके पर कब्जा कर रहे हैं और हमारे ऊपर राज कर रहे हैं, ये नहीं चल पाएगा, तो हम तो इनकी बात सुनेंगे नहीं। तो लोकल और रीजनल सेंटिमेंट्स के चलते भी कभी-कभी इन टर्किश चीफ्स को आप कह सकते हो कि पुश बैक किया जाता था। ओके, और सारे के सारे रेबेलियंस दिल्ली के सुल्तानों के अगेंस्ट नहीं थे। अगर आप देखो तो बंगाल और बिहार में बहुत लंबे समय तक दिल्ली के सुल्तानों ने सोचा कि कब्जा करो, कब्जा किया भी, बट अक्सर कर बंगाल और बिहार में रेबेलियन हो जाता था, वो दिल्ली सल्तनत के कंट्रोल के अंदर नहीं आना चाहते थे। हमने देखा ही कि मोहम्मद बिन बख्तियार खलजी, बख्तियार खलजी की मैंने आपको कहानी सुनाई थी, कैसे वो नादिया में गया, कैसे वो एक मर्चेंट के वेशभूषा में गया और एकदम से वहां पर अटैक कर दिया, नादिया पे पूरा कब्जा कर लिया। फिर कैसे उसने लखनौती पे कब्जा कर लिया। लखनौती आज की डेट में एक छोटा सा शहर है, प्रेजेंट डे वेस्ट बंगाल में इसको गौड़ भी कहा जाता है, ठीक है। तो इस खलजी ने लखनौती पे कब्जा कर लिया था। बाद में देखोगे कि जब बख्तियार खलजी मर जाएगा उसके बाद वहां पे इवाज नाम का पर्सन कब्जा करेगा। इवाज का दूसरा नाम था घियासुद्दीन सुल्तान। एक्चुअली में इवाज अपने आप को बोलता था घियासुद्दीन सुल्तान। तो भैया बड़े बड़े नाम लेके अपने आप को बड़े बड़े टाइटल्स देके एक जगह के इलाके का अपने आप को राजा घोषित कर देना, ये उस समय पे काफी नॉर्मल बात थी। अब समझिए, गियासुद्दीन सुल्तान जो था वो कुछ समय के लिए एक इंडिपेंडेंट रूलर की तरह वहां पे राज करता रहा। इल्तुतमिश जब राज पे आया था तो मैंने उस समय पे आपको पढ़ाया था कि इल्तुतमिश के अंदर बहुत सारी जगहों पे रिबेलियन हो गए। इल्तुतमिश जब नॉर्थ वेस्ट में रेबेलियन को दबाने के लिए गया, आप देखोगे कुबाचा, यालदेस, इन सबको दबाने के लिए, तो उस समय पे बिहार बंगाल के ऊपर ध्यान नहीं था इल्तुतमिश का। तो बिहार और बंगाल में आप कह सकते हो कि कहीं ना कहीं लखनौती को सेंटर बना के गियासुद्दीन सुल्तान ने बोला कि मैं कोई दिल्ली विल्ली सल्तनत को नहीं मानता, मैं तो इंडिपेंडेंट रूलर हूं, ठीक है। फिर आप देखोगे कि ये जो गियासुद्दीन सुल्तान था, जिसका नाम इवाज भी था, इसने थोड़ी बहुत ट्रिब्यूट्स जाजनगर जो कि उड़ीसा था उस समय पे, इसके रूलर से भी लिए। नॉर्थ बंगाल में तिरहुत, ईस्ट बंगाल में बांग, आसाम में कामरूप, यहाँ के रूलर से भी इसने थोड़ी बहुत आप कह सकते हो कि ट्रिब्यूट्स लिए। जब इल्तुतमिश अपने प्री ऑक्यूपेशन से खाली हो गया, तब 1225 में वो इवाज के पास आया। अभी इवाज को समझ में आ गया कि इल्तुतमिश नॉर्थ वेस्ट में सबको हराता हुआ आ रहा है, तो यहाँ पे भी मेरी हालत बिगाड़ देगा। तो इवाज ने क्या बोला, इवाज हाथ जोड़ लिए उसने इल्तुतमिश के सामने कि ठीक है सर, मैं आप ही के अंदर हूं, मैं आपके बिहाफ पे राज कर रहा हूं। आप सोचिए, कैसा शाना आदमी है ये इवास, जो सुल्तान गियासुद्दीन था। इल्तुतमिश आया तो डर गया, उसके सामने मत्थे टेक दिए। जैसे इल्तुतमिश गया फिर खड़ा होगा कि नहीं भाई मैं तो इंडिपेंडेंट हूँ। मतलब वो इस टाइप का आदमी था, होते ना सांप टाइप के लोग होते हैं, सामने कोई आया तो कुछ बन गए, पीछे से कोई आया तो बिल्कुल पलट गए। मतलब कोई उसका कहते ना कि एक रूलर के अंदर एक डिग्निफाइड वाली बात होती, कुछ नहीं, वो मतलब उल्लू बना बना के राज करने के मूड में था। तो भाई इल्तुतमिश को गुस्सा आ जाएगा। इल्तुतमिश ने क्या बोला, इल्तुतमिश ने अपने बेटे को अपॉइंट किया अवध में और बेटे से बोला कि उड़ा दो इवास को। भाई वॉर हुआ और इवास बैटल में मारा गया, ठीक है। फिर आप देखोगे कि इल्तुतमिश को दोबारा आना पड़ा था यहाँ पे, कहाँ पे, बंगाल बिहार की साइड पे, लखनौती के पास। क्योंकि जब इवाज मर भी गया तो भी लखनौती के ऊपर क्या क्लेम है, बहुत सारे कॉम्पिटिंग क्लेम से दिल्ली सल्तनत पूरी तरीके से वहां पे राज नहीं कर पा रही थी, इसलिए 1230 में वापस लौट के आएगा इल्तुतमिश, इल्तो, ये लखनौती में। फिर इल्तुतमिश मरेगा। अब जब तक इल्तुतमिश रहेगा तब तक तो सब ठीक है, लेकिन जब इल्तुतमिश मरेगा तो ये जो बंगाल के गवर्नर हैं ये फिर बोलेंगे हम इंडिपेंडेंट, ओके। अब ये जो बंगाल के गवर्नर थे, जब इनको लगता था कि दिल्ली से अटैक हो सकता है तो ये सरेंडर कर देते थे। जब दिल्ली से ध्यान नहीं आ रहा है तो कहीं ना कहीं अपने आप को इंडिपेंडेंट बोल देंगे। मतलब कि ये लोग अपने दूर होने का फायदा उठा रहे थे। लखनौती की अगर आप बात करो तो लखनौती मतलब वेस्ट बंगाल में था, ये बंगाल का सेंटर था लखनौती उस समय पे, और बिहार भी कहीं ना कहीं लखनौती के अंदर ही आता था। यहाँ पे जो गवर्नर्स थे इंडिपेंडेंटली एक्ट करते थे। इन गवर्नर्स ने जो कि लखनौती के इलाके में थे, इन्होंने पूरा अवध और बिहार को कब्जाने की कोशिश की, लेकिन उतनी सक्सेस इनको नहीं मिल पाई। मतलब इल्तुतमिश के अंदर थे ये गवर्नर्स, अपने हिसाब से ये लोग कभी बोल देते थे कि हाँ भाई हम इल्तुतमिश की बात मानेंगे, कभी बोल देते थे हम इल्तुतमिश की बात नहीं मानेंगे। इनको भी पता था कि इल्तुतमिश हमेशा तो अपनी आर्मी लेके आके यहाँ पे खड़ा नहीं हो जाएगा, तो इसीलिए क्या करते थे, पीछ पीछे पलट जाते थे। और अपने राज के अंदर इन्होंने अवध और बिहार के ऊपर भी कब्जा करने की कोशिश की, उतना कब्जा ये लोग कर नहीं पाए। फिर उन्होंने राधा नाम की जगह साउथ बंगाल में, उड़ीसा, कामरूप, आसाम, यहां पे भी कब्जा करने की कोशिश की। उड़ीसा और आसाम में ज्यादा सक्सेसफुल हो नहीं पाए। 1244 में ये जो बंगाल के गवर्नर्स थे जो भी बाद में बने, इन्होंने जब उड़ीसा में अटैक किया तो उड़ीसा वालों ने बहुत बुरी तरीके से हराया। आप समझिए बात को, इवाज मर चुका था, सिला ये गियासुद्दीन ये मर चुका था। उसके बाद कहीं ना कहीं इल्तुतमिश 1230 में फिर से वहां पे दिल्ली सल्तनत का राज स्थापित करके गया था और वहां पे बंगाल के गवर्नर्स अपॉइंट किए गए थे, ये मुस्लिम गवर्नर्स थे और कहीं ना कहीं इनकी रिपोर्टिंग दिल्ली सल्तनत को थी। लेकिन चूंकि दिल्ली सल्तनत दूर था और उसका सीट ऑफ पावर दूर था, तो ये अपना मन के हिसाब से राज कर रहे थे। कभी दिल्ली सल्तनत की बात मानते थे, कभी नहीं बात मानते थे। लेकिन इंडिपेंडेंट डोमेन में भी अपना इलाका बड़ा करने की कोशिश कर रहे थे बंगाल के गवर्नर, और इसीलिए इन्होंने साउथ बंगाल, कामरूप, बहुत सी जगहों पर अटैक किया, उड़ीसा पर अटैक किया। उड़ीसा से तो ये बहुत बुरी तरह हारे।
तो कहने का मतलब ये था कि जो लखनौती में गवर्नर बैठे थे मुस्लिम गवर्नर्स, जो कि अपॉइंट तो दिल्ली सल्तनत द्वारा ही किए गए थे, लेकिन कहीं ना कहीं उन्होंने दिल्ली सल्तनत को टाटा बाय बाय बोल दिया, ये भी आसपास के इलाके पे इफेक्टिव कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे। मतलब कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब ये है कि राज गद्दी पर बैठना और गद्दी पर बैठने के बाद अपने दुश्मनों को कंट्रोल में रख पाना, अपने इलाके को अपनी अथॉरिटी के अंदर रख पाना, ये अपने आप में एक बहुत मुश्किल टास्क होता है, ये आसान नहीं होता। फिर आप देखोगे कि ये जो मुस्लिम गवर्नर्स थे आपके बंगाल के, ये अगल बगल के इलाकों पे कब्जा नहीं कर पा रहे थे, ना ये उड़ीसा के ऊपर कब्जा कर पा रहे थे, ना ही ये आसाम के ऊपर कब्जा कर पा रहे थे। उड़ीसा वाले रूलर्स तो इन बंगाल गवर्नर्स को कई बार हरा चुके थे। फिर यहाँ पे एंट्री होगी किसकी? बलबन की। आपको पता है बलबन कब आया गद्दी पर? तो वैसे तो 1239 ही में रजिया की मृत्यु हो गई थी, लेकिन उसके बाद 1240 से लेकर 1246 तक बहुत वीक रूलर्स रहे। 1246 में सुल्तान नसीरुद्दीन महमूद बैठेगा गद्दी पर, बट उसका नायब डेप्यूटी कौन होगा? तो वो होगा बलबन। तो लिटरली पूरी की पूरी ताकत किसके हाथ में थी? तो भाई बलबन के हाथ में थी। ओके, अब बलबन यहाँ पे बिहार और बंगाल के ऊपर कंट्रोल करना चाहेगा। बलबन बोलेगा कि ये जो बंगाल वाले हैं ये दिल्ली के साथ बस एक फॉर्मल एलिजियंस रखते हैं कि ठीक है भाई दिल्ली सल्तनत हमारे ऊपर है, इससे नहीं चल पाएगा। यहाँ पे एक ऐसा पर्टिकुलर पर्सन चाहिए था बलबन को जो कि बंगाल की गद्दी पर बैठे और पूरी तरीके से प्लेज्ड हो, पूरी तरीके से डेडिकेटेड हो टुवर्ड्स दिल्ली सल्तनत। ये नहीं कि कल कभी बोल रहा है कि हाँ साथ में है, कभी बोल रहा है कि हाँ भाई साथ में नहीं है। ठीक है, तो तुगरिल एक ऐसा रूलर था जो आप कह सकते हो बंगाल का गवर्नर था। इसने पहले सबमिट किया बलबन को और फिर बाद में बलबन को क्या बोला कि भैया मैं इंडिपेंडेंट हूँ। तो बलबन को गुस्सा आ गई, बलबन ने इसको हंट डाउन किया ट्वेल्व एट्टी में, बहुत बुरी तरीके से तुगरिल को मारा, तुगरिल की फैमिली मेंबर्स और फॉलोअर्स को भी मारा। यहाँ पे कुल मिला के आप यहाँ पे समझोगे कि तीन साल का कैंपेन किया बलबन ने बंगाल में इस तुगरिल के अगेंस्ट। तुगरिल को एक बहुत स्ट्रिक्ट सजा देके और उसके साथ साथ उसके फैमिली मेंबर्स को भी एक स्ट्रिक्ट सजा देके यहाँ पे बलबन क्या दिखाना चाहता था। एक्चुअली में बलबन ये दिखाना चाहता था कि मेरे साथ गद्दारी करोगे तो तुमको छोड़ूंगा नहीं, तुमको मार डालूंगा। ओके, और बाद में बलबन ने अपने बेटे को बंगाल का गवर्नर बना दिया। ठीक है भाई, जो भी ये तुगरिल खान या बाकी बंगाल के गवर्नर थे, तुगरिल खान को तो इतनी बुरी तरीके से मारा, बाद में अपने बेटे को बना दिया, तो फिर बंगाल के गवर्नर में ज्यादा ताकत नहीं रह गई थी बलबन के खिलाफ ज्यादा बोलने की। भाई आयरन और ब्लड पॉलिसी थी, ज्यादा उसके खिलाफ बोलोगे तो जान से जाओगे, वो वाली बात यहाँ पे आ जाती है। फिर आप नेक्स्ट देखोगे कि ये जो बलबन का बेटा था बुख्ता खान, ये गवर्नर था बंगाल का। ठीक है भाई, अब ये तो अपने बाप की तरफ एलिजियंस रखेगा ही रखेगा, लेकिन जब बलबन की मृत्यु होगी, ठीक है, बलबन की मृत्यु के बाद इस पर्टिकुलर बुख्ता खान को एक चॉइस दी जाएगी कि तुम दिल्ली आओ और दिल्ली की गद्दी पर आके बैठो। अब यहाँ पे बुख्ता खान बोलेगा, बुख्ता खान को पता था कि दिल्ली में किस हिसाब की पॉलिटिक्स चल रही है, दिल्ली में हालात बहुत ज्यादा खराब थे, दिल्ली की पॉलिटिक्स बहुत ज्यादा गंदी थी। तो बुख्ता खान का सीन ये था कि मैं नहीं आ रहा दिल्ली, मुझे बंगाल में रहना। उसको ये लगा कि दिल्ली जाऊंगा, इन टर्किश चीफ्स की पॉलिटिक्स में पढ़ूंगा, कहीं मुझे ना मार दिया जाए। क्योंकि बलबन के समय पे तो काफी हद तक बलबन ने चीजों को कंट्रोल में करके रखा था, सब कुछ ठीक करके रखा था, लेकिन बलबन से पहले तो कितने इंटरनल आप कह सकते हो षड्यंत्र हो रहे थे, सबको पता था। उस समय पे रजिया की कहानी और ये सारी कहानियां फेमस थी। तो ये जो बुख्ता खान था, बुख्ता खान को लगा कि चलो भाई बंगाल के ऊपर मेरी पकड़ है, यहाँ मेरी चलती है, मेरी जिंदगी जीने के लिए बंगाली बहुत अच्छा है, तो मुझे नहीं जाना। तो वो दिल्ली सल्तनत सेंटर में गया ही नहीं। तो ये जो क्लेम था, मेन क्लेम कि बलबन का बैठा आके दिल्ली सल्तनत की गद्दी पर बैठेगा, बुख्ता खान यहाँ पे गई नहीं। ठीक है, बुख्ता खान ने बोला मैं बंगाल का ही गवर्नर हूं और मैं बंगाल का इंडिपेंडेंट गवर्नर हूं। मतलब उसने ये बोला कि मैं इंडिपेंडेंट हूं, दिल्ली सल्तनत का बंगाल से कोई लेना देना नहीं है, मैं बंगाल के ऊपर राज करूंगा। और अगले 40 सालों तक बुख्ता खान ने बंगाल के ऊपर राज किया, वो गया ही नहीं दिल्ली। ठीक है, तो लगभग तेरहवीं शताब्दी का पूरा ऑलमोस्ट आप देखोगे कि जो बंगाल और बिहार के इलाके थे ये दिल्ली के कंट्रोल के बाहर थे। ओके, और पंजाब के बहुत बड़े इलाके के ऊपर ये जो मंगोल्स थे घुस आए थे। पाकिस्तान वाला पंजाब था जो प्रेजेंट डे का, उसके ऊपर तो मंगोल कब्जा करके बैठे ही थे, थोड़ा बहुत इंडिया वाले पंजाब की तरफ भी प्रेजेंट डे में ये मंगोल घुस आए थे। फिर ये जो टर्किश रूल था, इसको कहीं ना कहीं गंगा दुआब में भी प्रॉब्लम हो रही थी। गंगा दुआब में कटेहेरिया राजपूत थे और ये कटेहरिया राजपूत ने अपनी कैपिटल बनानी अच्छी चित्र में गंगा के किनारे, और ये भी ना माने टर्किश रूलर्स की। अब आप देखो कि ये बदायूं की डिस्ट्रिक्ट में आते थे, लूटपाट करते थे। कुल मिला के आप देख सकते हो कि ओवरऑल बहुत से इलाके थे जहां पे रेबेलियंस लगातार हो रहे थे। और ये जो रूलर्स थे इल्तुतमिश जैसे, बलबन जैसे, इन्होंने अपनी जिंदगी का एक बहुत बड़ा पार्ट इन रेबेलियन को दबाने में बिताया है। ओके, बलबन, बलबन ने एक एक करके सबको कंट्रोल में करने की कोशिश की। जैसे कि बलबन ने तुगरिल को दौड़ा दौड़ा कर मारा, फिर at the same time point of time Balban ने बहुत सारे राजपूत प्रिंसिपैलिटीज जहां पे रेबेलियन हो रहा था उसको दबाया। फिर उसके साथ साथ बलबन ने कहीं ना कहीं गंगा दोआब में जो कठेरिया राजपूत परेशान कर रहे थे इनको दबाया। होल स्केल मैसेकर है, प्लंडर, आप सोचो पूरी की पूरी डिस्ट्रिक्ट को डीपॉपुलेट कर दिया गया, जंगल को क्लियर कर दिया गया, रोड्स बिल्ट हो गए। प्लंडर उस समय पे यार बड़ी ही आप कह सकते हो दुखद चीज थी। आज की डेट के सिविलाइज्ड वर्ल्ड में इस चीज का मतलब हम नहीं समझ पाते। उस समय पे प्लंडर में आप समझ ही सकते हो कितने बुरे हालात होते होंगे। ये मंगोल और ये जो खिलजी, अगर वो किसी एक पर्टिकुलर जगह से नफरत करते हैं तो वहां पे जाएंगे, लूट लेंगे और अपने सैनिकों को खुला छोड़ देंगे, जो जाके करो ना वो करो। तो मारना तो दूर की बात है, औरतों को परेशान करना, मतलब बिल्कुल तहस नहस कर देते थे इलाके को ये लोग, ठीक है ना। तो हम लोग काफी आप कह सकते हो कि लकी हैं कि एक सिविलाइज्ड एज में हम लोग रह रहे हैं। क्योंकि आप समझ सकते हो आज की डेट में अफ्रीका से जो न्यूज आती रहती है ना, कूप हो गया, किसी ट्राइबल ने वहां पर अटैक कर दिया, यहाँ बम फोड़ दिया, कुछ इस प्रकार की चीजें उस समय पे इधर हो रही थी। फिर आगे बात की जाए, ये जो बलबन था, इसने जब कटिहार राजपूत को दबाया, उनको मारा, उसके बाद पूरे पूरे जंगल कटवा दिए, क्योंकि ये राजपूत जंगल में छुप छुप के हमला करते थे। जंगल कटवा दिए, रोड बनवा दी। अब आप देखोगे कि जो इलाके थे बरान के, सम, अमरोहा के, संबल के, कटिहार के, ये अब कहीं ना कहीं शांत पड़ने लगे, सेफ हो गए। यहाँ पे आराम से लोग जा आ सकते थे, किसी भी प्रकार का कोई डर नहीं था। पहले इन इलाकों में अगर कोई दिल्ली सल्तनत का सोल्जर वगैरह पहुंच जाता था तो उसको मार देते थे, ये लोग अपने हिसाब से काम करते थे। लेकिन अब आप देखो, साउदर्न और वेस्टर्न फ्रंटियर दिल्ली सल्तनत का अभी भी पूरी तरीके से सिक्योर नहीं था। बलबन के समय पे अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं बलबन ने बंगाल के ऊपर आप कह सकते हो कि अपने बेटे को बिठा दिया था। बलबन ने नॉर्थ वेस्ट में भी कहीं ना कहीं चीजों को आप कह सकते हो स्टेबलाइज करने की कोशिश की थी। दोआब में तो उसने स्टेबलाइज कर लिया था, बट फिर भी वेस्ट में पूरी तरीके से वो स्टेबलाइज नहीं कर पाया था और साउथ में भी प्रॉब्लम्स थी और ये प्रॉब्लम आगे भी कंटिन्यू रहेंगी। आप देखोगे कि कुतुबुद्दीन ऐबक के अंदर तुर्क थे, बहुत सारे फोर्ट के ऊपर कब्जा किया था। कुतुबुद्दीन ऐबक से शुरू हुई है दिल्ली सल्तनत। तो ये फोर्ट कौन कौन से थे? तिजारा इन अलवर, बयाना, ग्वालियर, कलिंजार। ये वो फोर्ट्स थे कि जब मोहम्मद गोरी इंडिया के अंदर घुसा था और मोहम्मद गोरी का ये जो गुलाम था कुतुबुद्दीन ऐबक, इस कुतुबुद्दीन ऐबक ने बहुत सारे फोर्ट्स के ऊपर इंडिया में कब्जा किया। बयाना का, ग्वालियर का, कलिंजार का वहां बताया था मैंने आपको। लेकिन अपने एक पर्टिकुलर इलाके पे कब्जा कर लिया, उसको अपने कंट्रोल में रख पाना ये अपने आप में एक बड़ी बात है। तो आप देखो ये जो जगहें थी, तिजारा, बयाना, ग्वालियर, कलिंजार, इनके फोर्ट्स के ऊपर कब्जा किया। रणथंबोर, नागौर, अजमोर, नंदोल के इलाकों में कब्जा किया। ये ज्यादातर जो इलाके थे चौहान अंपायर के अंदर थे। चौहान फैमिलीज यहाँ पे रूल कर रही थी। तो अब कभी ना कभी तो ये राजपूत खड़े होंगे, कभी ना कभी तो चौहान फैमिलीज खड़ी होंगी और ये बोलेंगे कि भाई ये इलाका हमारा है। हर जगह पे रेबेलियन होते थे। जैसे ही आप सेंट्रलाइज्ड जो दिल्ली सल्तनत का रूट है थोड़ा सा कमजोर पड़ा या फिर सुल्तान का ध्यान किसी और तरफ है, वो बंगाल एक्सपेडिशन पे गया है, तो यहाँ पे राजपूत खड़े हो गए, उन्होंने बोला कुछ नहीं हो पाएगा। तो धीरे धीरे करके आप देखोगे कि जो भी इन्होंने ईस्टर्न राजस्थान में जीता था, जैसे रणथंबोर, नागौर, अजमेर, बयाना, ग्वालियर, ये सब जो जगहें थी जो कि पहले कुतुबुद्दीन ऐबक और उसके बाद के रूलर्स ने जीत ली थी, इन जगहों के आगे जाने का प्लान था इन दिल्ली सल्तनत वालों को। दिल्ली सल्तनत वालों ने बोला कि अब ये ईस्टर्न राजस्थान के इलाके तो हम जीत लिए हैं और राजस्थान के अंदर घुसते हैं और गुजरात के मालवा में पहुंचते हैं और वहां पे जाके लूटपाट करेंगे, वहां पे कब्जा करेंगे। लेकिन वहां जाना तो दूर, जो इलाके कुतुबुद्दीन के समय पे जीते थे ना, बयाना, ग्वालियर, कलिंजार, इनको कंट्रोल में रखना मुश्किल हो गया यहाँ पे दिल्ली सल्तनत के रूलर्स के पास। मतलब कि ईस्टर्न राजस्थान में जो कुछ भी पहले दिल्ली सल्तनत ने जीता था उसको अपने पास टिका के रख पाना मुश्किल था, और अंदर जाना तो दूर की बात है, मालवा के अंदर एंट्री मारना तो दूर की बात है। हालांकि मालवा के अंदर एंट्री मारेगा अलाउद्दीन खिलजी, वो अभी आगे आएगा।
बट कुतुबुद्दीन ऐबक ने जो कुछ भी जीता था राजपूत इलाके ईस्टर्न राजस्थान में, जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए ये रहा इंडिया, इधर है गुजरात और इधर है राजस्थान, तो राजस्थान का कुछ ईस्टर्न इलाका, कुछ हद तक गुजरात का ऊपर का ईस्टर्न इलाका, ये दोनों जगहों पे कब्जा हो गया। अब इन दिल्ली सल्तनत वालों का टारगेट है कि अंदर जाएंगे, अंदर जाके मालवा और, और बाकी वेस्टर्न राजस्थान पे कब्जा करेंगे। बट वो कैसे करोगे जब तुम यही इलाके अपने कब्जे में नहीं कर पा रहे हो, समझ गए। तो जब इल्तुतमिश नॉर्थ वेस्ट में बिजी था तो राजपूत राजाओं ने कलिंजार पे, ग्वालियर पे, बयारिया पे, जिसके ऊपर ये दिल्ली सुल्तान ने राज था, उसको हटा फेंका, उखाड़ फेंका। रणथंबोर, जलोर, जलोर इन्होंने भी बोला कि तुर्किश सुजरेनिटी को निकालो। तो कलिंजार, ग्वालियर, बयारिया, रणथंबोर, ये सब पहले जो राजपूत के हाथ से निकल गया था, राजपूत ने सब ले लिया। फिर भैया 1226 में इल्तुतमिश की आंखें खुली कि भैया वापस लो इलाका, चला गया राजपूतों के पास। कहीं ना कहीं रणथंबोर में उसने अटैक किया, जैसे तैसे करके रणथंबोर को अपने कंट्रोल में लाया, जलोर को जैसे तैसे अपने कंट्रोल में लाया। लेकिन इल्तुतमिश गुजरात और मालवा तक नहीं पहुंच पाया। उसका मन तो था कि और अंदर पहुंचा जाए, पर वो नहीं पहुंच पाया। उसका रीजन क्या था कि चालुक्यास ऑफ गुजरात जो थे गुजरात में, ये भी बहुत ताकतवर थे। अब ऑब्वियस सी बात है, रणथंबोर और जलोर को तुम कब्जे में लेके चले गए, लेकिन चालुक्यास और गुजरात अपने आप में ही स्ट्रांग फोर्स थे, तो उन्होंने इल्तुतमिश को पीछे की तरफ ढकेला। सिमिलरली परमराज ऑफ मालवा, तो गुजरात के चालुक्य और मालवा के परमराज, ये भाई आगे नहीं आ रहे दे रहे थे दिल्ली सल्तनत वालों को, तो इल्तुतमिश तो इनको हरा नहीं पाया। तो इस नक्शे में आपको मालवा दिख रहा है यहाँ पे ग्रीन कलर में, तो यहीं पे थे आपके परमराज ऑफ मालवा, ये प्रेजेंट डे मालवा प्लेट्यू के पास है। और इसके लेफ्ट में चले जाइए या वेस्ट में चले जाइए तो यहाँ पे आपको दिख रहा है गुजरात। तो गुजरात में आपका भैया चालुक्यास ऑफ गुजरात थे। बाद में देखोगे आप साउदर्न डायनेस्टी थी भी थी यहाँ पे चालुक्यास की, बट यहाँ पे ये गुजरात के चालुक्यास की बात हो रही है, जब इल्तुतमिश राज कर रहा था दिल्ली सल्तनत पे। तो भाई ये चालुक्यास ऑफ गुजरात और ये परमराज ऑफ मालवा, इन दोनों के ऊपर बहुत लंबे समय तक दिल्ली सुल्तान कब्जा नहीं कर पाए थे। कब्जा तो बहुत करना चाह रहे थे, कोशिश बहुत कर रहे थे, बट ये जो राज थे ये काफी स्ट्रांग थे। ये जो राजस्थान के ईस्टर्न स्टेट्स थे इनके ऊपर जैसे तैसे कब्जा जमा के रख रखा था इन दिल्ली सुल्तानों ने, दिल्ली सल्तनत वालों ने। तो हमने देखा कि कैसे भाई ये जो इल्तुतमिश था, ये वो इलाके जो कुतुबुद्दीन ऐबक के समय पे कब्जाए गए थे, जो कि वापस राजपूतों ने अपने कंट्रोल के अंदर ले लिए थे, उन इलाकों के ऊपर जैसे तैसे करके इल्तुतमिश ने फिर से अपना कब्जा जमाया। तो इल्तुतमिश ने बयाना के ऊपर कब्जा किया, ग्वालियर के ऊपर कब्जा किया। जैसा कि मैंने बताया कि चालुक्यास ऑफ गुजरात और परमराज ऑफ मालवा, इन दो के इलाके में इल्तुतमिश नहीं घुस पाया, बट जैसे तैसे करके उसने कुछ हद तक उज्जैन और रायजाना में थोड़ी तबाही मचाई। उसके एक जनरल ने कहीं ना कहीं बूंदी पर रेड की, बट उसको पूरी तरीके से कंट्रोल में नहीं ला पाया। बयाना, ग्वालियर, ये सब किले अपने कब्जे में ले लिए, लेकिन बघेलखंड के इलाके में ज़्यादा नहीं घुस पाया। तो मतलब कुछ इलाकों में यहाँ पे इल्तुतमिश को सक्सेस मिल रही थी, कुछ इलाकों में सक्सेसफुल नहीं, सक्सेस नहीं मिल रही थी। इल्तुतमिश को पता था कि भाई ठीक है, डिप्लोमेसी है, धीरे धीरे करके आप इन इलाकों के ऊपर कंट्रोल पा पाओगे, लेकिन फिर प्रॉब्लम होगी, फिर हो जाएगी इल्तुतमिश की मृत्यु। और अभी इल्तुतमिश की मृत्यु जैसे ही होगी वैसे ही फिर से ये जो राजपूत रूलर्स हैं वो अपने आप को इंडिपेंडेंट कर लेंगे। वो बोलेंगे कि भैया कौन दिल्ली सल्तनत, हम तो यहाँ पे राजा हैं। और वैसे भी आपको पता है कि इल्तुतमिश के मरने के बाद रजिया का राज आया था और ये रजिया के राज के समय पे काफी कंफ्यूजन था, ठीक है। तो बहुत सारे राजपूत रूलर्स ने तुर्किश सुजरेनिटी को उखाड़ फेंका जैसे यहाँ पे आपकी इल्तुतमिश की मृत्यु होगी। तो ग्वालियर का किला फिर से आपका दिल्ली सल्तनत के हाथों से निकल गया। ये जो भाटी राजपूत थे इन्होंने बयाला, बयाना वाला जो फोर्ट था उसके ऊपर कब्जा कर लिया और दिल्ली तक ये कहीं ना कहीं अपना अटैक कर रहे थे। डेप्रेडेशंस, डेप्रेडेशंस मतलब कि अगर दिल्ली सुल्तान वाले राजपूतों के इलाकों में घुस के कहीं ना कहीं रेड करते थे तो ये जो राजपूत थे ये दिल्ली सुल्तान वालों के इलाकों में भी घुस के रेड करते थे। बाद में आप देखोगे जब बलबन आएगा तो बलबन रणथंभौर के ऊपर कब्जा करने की कोशिश करेगा, ग्वालियर के ऊपर फिर से कब्जा करने की कोशिश करेगा, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं हो पाएगा। मेवात को यहाँ पे आप देखोगे कि बलबन दबा देगा, ठीक है। मतलब मेवातीस जो थे, जो कि कहीं ना कहीं इल्तुतमिश के समय पे उतना कंट्रोल में नहीं आ रहे थे, उनको बलबन पूरी तरीके से दबा देगा। आगे 100 साल तक आप देखोगे कि मेवातीस कमजोर पड़ जाएंगे। अजमेर और नागौर का जो इलाका था वो भी दिल्ली सल्तनत के कमजोर के अंदर था, मतलब कंट्रोल के अंदर था। बलबन बहुत हद तक टर्किश रूल को कंसोलिडेट करेगा ईस्टर्न राजस्थान में। इल्तुतमिश भी कंसोलिडेट कर रहा था, लेकिन बलबन थोड़ा आगे जाएगा इल्तुतमिश के। बलबन थोड़ा और आयरन हैंड से चीजों को यहाँ पे दबा के रखेगा, उनके ऊपर कंट्रोल करके रखेगा। और इसकी एक और वजह थी, ऐसा नहीं था कि दिल्ली सुल्तान राजपूतों को हरा रहे हैं तो दिल्ली सुल्तानों में कुछ बहुत ज्यादा ताकत थी, नहीं, ऐसा नहीं था। ये जो राजपूत थे ये मुसीबत के समय पे भी आपस में यूनाइट नहीं हो पा रहे थे। जब बलबन की तरफ से अटैक आ रहा है, दिल्ली सल्तनत की तरफ से अटैक आ रहा है, एक खतरा आपके ऊपर खड़ा हुआ है, तो आपस में यूनाइट हो जाओ। तो ये जो राजपूत थे इनके इंटरनल इश्यूज ही इतने ज्यादा थे कि अक्सर कर आपस में लड़ते रहते थे। तो जिसने भी इसको हिंदू रेजिस्टेंस बोला है ना, उसने बिल्कुल गलत बोला है। क्योंकि ये हिंदू रेजिस्टेंस होता अगर प्रॉपर, तो सारे राजपूत मिलके कहीं ना कहीं बलबन या दिल्ली सुल्तान के अगेंस्ट लड़ रहे होते, बट ऐसा कुछ नहीं हो रहा था। ये राजपूत आपस में भी लड़ रहे थे, आपस में लड़ने के चलते ये कमजोर हो रहे थे और उसके चलते ही कोई भी आप देखोगे राजपूत रूलर का ऐसा ग्रुप नहीं बन पाया जिसने बहुत ज्यादा परेशान किया हो इन दिल्ली सुल्तान को। हाँ, हराया जरूर है कुछ आइसोलेटेड फाइट्स में, बट बहुत स्ट्रांग रेजिस्टेंस नहीं दे पाए ये लोग दिल्ली सल्तनत को। ओके, तो आप कहीं ना कहीं देखोगे कि ये जो दिल्ली सल्तनत था, शुरुआती फेज जो इसका रहा है आपका, शुरुआत हुई इसकी कुतुबुद्दीन ऐबक से, बाद में आए इल्तुतमिश, रजिया सुल्तान, बलबन। इस समय पे धीरे धीरे करके दिल्ली सल्तनत के जो इलाके थे वहां पे कंसोलिडेशन हो रहा था। सेंटर पे एक स्ट्रांग मोनार्की बैठ रही थी। ओके, जैसे तैसे करके इन लोगों ने मंगोलों को पीछे ढकेला था। बहुत सी टेरिटरी इन्होंने गंगा दोआब के ऊपर कब्जाई थी। ईस्टर्न राजस्थान के बहुत से इलाके इन दिल्ली सल्तनत के राज के अंदर आ चुके थे। और अब चूंकि इतना कंसोलिडेशन हो चुका था, अब जो गद्दी पर बैठेगा अगर वो एक लायक रूलर होता है तो कहीं ना कहीं वो और वेस्टर्न इलाकों में एंट्री मार सकता है और डेक्कन के इलाकों में एंट्री मार सकता है, और यही होगा खिलजियों के राज के आने के बाद यही होगा। और वेस्टर्न इलाकों में ये मालवा का इलाका, परमरास का इलाका, डेक्कन का इलाका, जो कि कहीं ना कहीं पहले दिल्ली सुल्तान के रूलर से बहुत ज्यादा दूर था, अब इन दिल्ली सुल्तान के रूलर्स के पकड़ में आना शुरू होगा। देखिए, जो कॉन्क्वेस्ट होती है ना, किसी एक पर्टिकुलर जगह पे राज करने वाली जब बात होती है तो वो धीरे धीरे होता है, और दिल्ली सुल्तान के केस में ये और धीरे हुआ। रीजन बीइंग कि दिल्ली सल्तनत के सामने कोई एक एनिमी नहीं था, बहुत से एनिमी थी। जैसा कि मैंने बताया कि दिल्ली सल्तनत में इंटरनल डिसेंशंस बहुत थे, उनकी मोनार्की और उनकी नोबिलिटी आपस में लड़ रही थी। बिहार बंगाल के इलाके में लगातार ही प्रॉब्लम और केओस की स्थिति बनी हुई थी। ऊपर से सबसे बड़ा खतरा इनके लिए मंगोल थे, तो मंगोल से भी at the same point of time ये लड़ रहे थे, और जो राजपूत रूलर्स थे ये भी रेबेलियन कर रहे थे। तो इनमें से कोई भी फैक्टर कमजोर नहीं था, सारे फैक्टर्स बहुत स्ट्रांग थे। राजपूत तो स्ट्रांग, मंगोल तो स्ट्रांग है ही, बिहार बंगाल में आसपास के जो इलाके थे उड़ीसा आसाम ये सब बहुत स्ट्रांग। तो बंगाल, पहले तो बंगाल गवर्नर्स दिल्ली सुल्तान की बात ना माने, ऊपर से बंगाल गवर्नर्स आसपास के इलाके को कब्जा भी ना कर पाए। तो दिल्ली सुल्तान जो था उसके लिए लाइफ आसान नहीं थी, उसके लिए लाइन बहुत मुश्किल थी। लेकिन शुरुआत में इल्तुतमिश हो गया, रजिया सुल्तान हो गया। रजिया सुल्तान का टाइम तो खैर बहुत छोटा था, बलबन हो गया। बलबन और इल्तुतमिश काफी लायक राजा थे, काफी लायक सुल्तान थे, और उन्होंने इस प्रकार के हालात बना दिए दिल्ली सल्तनत के, ऐसा जबरदस्त तरीके से कंसोलिडेशन किया खासकर बलबन ने, कि उसके बाद के रूलर्स कहीं ना कहीं उस कंसोलिडेशन के ऊपर कैपिटलाइज करेंगे, उसके बाद के रूलर्स कहीं ना कहीं इन चीजों का फायदा उठाएंगे और फायदा उठा के अपनी अथॉरिटी को एक बहुत बड़े इलाके पे ये लोग फैलाएंगे। ओके, तो what Iltutmish and Balban did helped rulers like Alauddin Khilji to further expand their dominions in peninsular India. और ये हम बहुत डिटेल में अगले चैप्टर में देखना शुरू करेंगे। तो ये जो आपका चैप्टर नंबर सिक्स है दोस्तों, ये यहाँ पे खत्म होता है। चैप्टर नंबर सेवन दिल्ली सल्तनत टू में हम लोग एंट्री मारेंगे। खिलजीज के बारे में आपको बताऊंगा, तुगलक्स के बारे में आपको बताऊंगा। जो रेफरेंस वीडियोस मैंने आपको इस पर्टिकुलर वीडियो की शुरुआत में बताई थी उनको जरूर देख लीजिए, और दिल्ली सल्तनत के एक्सपेंशन के बारे में थोड़ी बहुत बातचीत करेंगे। Thank you for watching friends, have a great day, goodbye.